Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं super phylum Aschelminthes. Super phylum जिसको हिंदी में हम अधिसंघ कहते हैं, इसको हम कहते हैं अधिसंघ। और अधिसंघ जो है वो है Aschelminthes. Aschelminthes के बारे में हम इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब यहाँ पर हमने ये देखा है कि यहाँ पर सुपर फाइलम लिखा हुआ है। अब तक तो हम फाइलम ही देख रहे थे, लेकिन यहाँ पर सुपर फाइलम है। ये एक अलग तरह का classification है जिसको हम इस वीडियो में भी देखेंगे कि ये सुपर फाइलम इसको क्यों कहा गया है या इसका वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है। तो सबसे पहले हम Aschelminthes की सामान्य जानकारी प्राप्त करते हैं। तो Aschelminthes जो वर्ड है वो ग्रीक भाषा के दो शब्द हैं। फर्स्ट जो वर्ड है एस्कोस और जो सेकंड वर्ड है हेलमिन्स। एस्कोस का मतलब होता है कैविटी एंड हेलमिन्स का मतलब होता है वर्म यानी कृमि। यानी इन कृमियों में कैविटी पाई जाती है, एक खाली जगह पाई जाती है। Major unifying feature is the pseudocoelom phyla. Aschelminthes के अंदर जो सिलोम पाई जा रही है वो वास्तविक सिलोम नहीं होती है, वो सुडोसिलोम होती है, आभासी देह गुहा होती है, उसको वास्तविक देह गुहा नहीं कहते हैं। इसलिए Aschelminthes Super phylum के अंदर बहुत सारे फाइला रखे गए हैं जिनकी संख्या हम जानेंगे वो पांच होती है और वो उन सब में जो सिलोम होती है वो सुडोसिलोम होती है। सुडोसिलोम क्या होती है? The pseudocoelom is a type of body cavity that develop from blastocoel. यह एक तरह की बॉडी कैविटी होती है, एक शरीर की देह गुहा होती है जिसका ओरिजिन ब्लास्टोसील से होता है और ब्लास्टोसील वास्तव में the primitive cavity in the embryo. Embryo जो होता है, भ्रूण जो होता है, उसके अंदर ब्ला जो इसको प्रिमिटिव कैविटी के रूप में जानते हैं और ये ब्लास्टोसील के रूप में पाई जाती है। And it not line fully lined by mesoderm as in the true coelomates. जैसे कि ट्रू सिलोमेट में जो सिलोम होती है वो दोनों तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई रहती है, लेकिन यहाँ पर ये चारों तरफ से यानी दोनों तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई नहीं रहती है, इसलिए इसको सुडोसिलोम कहा जाता है। The name Aschelminthes was propose by Groben. Groben के द्वारा ये जो Aschelminthes जो शब्द है वो प्रपोज किया गया है। जो Aschelminthes हैं उसके अंदर बहुत सारे वर्म्स आते हैं, बहुत सारे कृमि आते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में इनकी स्ट्रक्चर भी देख सकते हैं।
अब हम समझते हैं सूडोसिलोम के बारे में, यानी आभासी देह गुहा के बारे में समझते हैं। The pseudocoelom is a type of body cavity. Pseudocoelom एक प्रकार की देह गुहा होती है, बॉडी कैविटी होती है, that develops from the blastocoel, जो कि ब्लास्टोसील से उद्भव होता है, जिसका जो निर्माण होता है वो ब्लास्टोसील कैविटी से होता है। और ब्लास्टोसील क्या है? The primitive cavity in embryo. Embryo के अंदर जो प्रिमिटिव कैविटी जो पाई जाती है उसके लिए जो वर्ड इस्तेमाल किया जाता है वो है blastocoel. And it not fully lined by mesoderm as in the true coelomates. जैसे कि ट्रू सिलोमेट में जो कैविटी होगी वो दोनों तरफ से या चारों तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई रहती है, लेकिन सूडोसिलोम में वो fully not fully lined by mesoderm, वो चारों तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई नहीं पाई जाती हैं। डायग्राम के माध्यम से इसको हम समझ सकते हैं। जैसे कि ये बॉडी कवरिंग है, यानी सबसे बाहर का ये जो आवरण है बॉडी कवरिंग है और इसका ओरिजिन एक्टोडर्म से होता है। इसके आगे बीच का जो भाग होता है ये, ये मसल्स लेयर है जिनका ओरिजिन मीजोडर्म से होता है। अंदर का जो ये पार्ट होता है ये डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, हमारा पाचन की जो ट्यूब है, नली है, वो है, जिसका ओरिजिन एंडोडर्म से होता है। अब एंडोडर्म के बाद ये जो एंडोडर्म है इसके बाहर की तरफ ये जो कैविटी पाई जा रही है तो इसको हम बॉडी कैविटी कहते हैं। लेकिन यहाँ पर ये ट्रू बॉडी कैविटी नहीं है, जिसको हम सिलोम के रूप में जानते हैं, वो ट्रू सिलोम नहीं है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जब आप इसको देखेंगे तो बॉडी कैविटी यहाँ पर तो है और इस बॉडी कैविटी में बाहर की तरफ मीजोडर्म है, लेकिन अंदर की तरफ जब आप ध्यान से समझेंगे तब अंदर की तरफ यानी इस वाले भाग की तरफ, यानी यहाँ पर क्या है, एंडोडर्म है। और यानी ये जो कैविटी है एक तरफ एंडोडर्म से और दूसरी तरफ मीजोडर्म से घिरी हुई होती है, जिसको हम वास्तविक बॉडी कैविटी नहीं कहते हैं, यानी ये फॉल्स बॉडी कैविटी है जिसको हम स्यूडोसिलोम कहते हैं। अब हम इसके वर्गीकरण के बारे में समझते हैं, क्योंकि Super phylum Aschelminthes है उसका वर्गीकरण किया गया है। हम किसी टैक्सोनॉमी में ये कभी नहीं देखा है कि सुपर फाइलम की हम बात करें। सुपर फाइलम जिसको हम अधिसंघ के रूप में जानते हैं उसका हम वर्गीकरण देखते हैं। Aschelminthes includes one very large group. Aschelminthes के अंदर एक बड़ा लार्ज ग्रुप होता है जिसको हम निमेटोडा के नाम से जानते हैं। इसको हम सेपरेटली भी समझेंगे कि निमेटोडा के बारे में, उसके जनरल कैरेक्टर और उसके classification के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन अभी हम ब्रीफली इनको जानने की कोशिश करते हैं।
तो एक बड़ा ग्रुप है जिसको हम निमेटोडा के नाम से जानते हैं एंड फोर स्मॉलर ग्रुप्स। इसके अलावा चार और भी ग्रुप होते हैं, जो फर्स्ट वन रोटीफेरा, देन है गैस्ट्रोट्राइका, देन है Kinorhyncha and fourth one last one जो है वो है निमेटोमॉर्फा। ये चार और हैं, यानी कुल मिलाकर Aschelminthes Super phylum के अंदर पांच ये ग्रुप रखे गए हैं। अब इसका classification अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से बताया है। According to L H Hyman 1951, Aschelminthes is regarded as a distinct phylum and various groups in it as classes. Aschelminthes को Super phylum नहीं कहा किसने? हाइमन ने। हाइमन ने Aschelminthes को एक डिस्टिंक्ट, एक सेपरेट फाइलम के रूप में जाना, एक सेपरेट संघ के रूप में जाना, और बाकी जो ये है जैसे कि निमेटोडा है, गे-, रोटीफेरा है, गैस्ट्रोट्राइका है, काइनोरिंका है, निमेटोमॉर्फा, ये इस Aschelminthes की क्लासें होगी अकॉर्डिंग टू हाइमन। लेकिन स्टोरर एंड यू सिंगर के अनुसार, स्टोरर एंड यू सिंगर के अनुसार जिन्होंने 1971 में ये classification दिया, treat different groups as a separate phyla, उन्होंने जो ये डिफरेंट ग्रुप बनाए उनको अलग-अलग फाइला बताया, यानी बहुत सारे फाइला बताए। And name of Aschelminthes as a super phylum और विदाउट एनी टैक्सोनॉमिक रैंक, और उन्होंने जो Aschelminthes जो नाम है उसको Super phylum की संज्ञा दी, जो कि वास्तव में किसी टैक्सोनॉमिक कैटेगरी में इसको शामिल नहीं करते हैं। तो स्टोरर एंड यू सिंगर के द्वारा जो classification दिया गया है उसमें Aschelminthes को Super phylum कहा गया है और बाकी को अलग-अलग फाइलम में रखा गया है। तो सबसे पहले फाइलम रोटीफेरा, और रोटीफेरा के अंदर लगभग दो हज़ार उनचास यानी 2049 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है। नेक्स्ट फाइलम है गैस्ट्रोट्राइका, इसकी लगभग 828 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है। नेक्स्ट फाइलम है काइनोरिंका, जिसको इकाइनोडेरा भी कहते हैं, इसकी बहुत ही कम स्पीसीज है, 196 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है। देन है फाइलम निमेटोमॉर्फा, जिसको हम गोर्डिएसिया भी कहते हैं, इसकी 351 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है। और लास्ट फाइलम जो कि मेजर फाइलम के रूप में जाना जाता है, जिसको हम कहते हैं निमेटोडा, जिसमें लगभग 25,033 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है और निमेटोडा में अधिकांश पैरासाइटिक होते हैं। ये जो classification है ये आपकी जो, जो इनवर्टिब्रेट्स कोटपाल की जो बुक है उससे लिया गया है।
अब हम एस Super phylum Aschelminthes के जनरल करेक्टर समझते हैं। यहाँ हमें एक बात ध्यान रखनी है कि जो जनरल करेक्टर की बात हो रही है वो अलग-अलग फाइला के जो करेक्टर्स हैं उन सबको मिलाकर हमने ये बात कही है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हैबिट और हैबिटाट की, आदत और उसके आवास की बात करते हैं। मोस्टली एक्वेटिक, अधिकांश जो इसमें जीव शामिल किए जाते हैं Aschelminthes Super phylum में अधिकांश जलीय होते हैं और अधिकांश जो जलीय होते हैं उनमें भी अधिकांश फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, स्वच्छ जल में पाए जाते हैं। स्वच्छ जल का आशय वो नदियों में, तालाबों में, बांधों में, यानी जो बिल्कुल स्वच्छ पानी होता है, जिनकी सेलिनिटी कम होती है, जिनमें लवणता कम पाई जाती है, उसको हम यहाँ पर फ्रेश वाटर बोल रहे हैं। तो अधिकांश फ्रेश वाटर में and some are in marine water, और कम एग्जाम्पल ऐसे हैं जो कि मैराइन वाटर में पाए जाते हैं, समुद्री पानी में पाए जाते हैं। इसके अलावा ये फ्री लिविंग हो सकते हैं या पैरासाइटिक के रूप में हो सकते हैं। पैरासाइटिक के रूप में ये एक्टोपैरासाइट या एंडोपैरासाइटिक रूप में पाए जा सकते हैं। बॉडी साइज, इनके शरीर की बात करें तो मोस्टली Aschelminthes आर माइक्रोस्कोपिक, यानी जिसको हम माइक्रोस्कोप की सहायता से देखें ऐसे भी इसमें अंदर जीव शामिल किए जाते हैं। साथ ही साथ although some reach 1 metre और मोर इन लेंथ, कुछ ऐसे भी होंगे इसमें जो कि 1 मीटर या 1 मीटर से भी ज़्यादा लंबाई के इनका शरीर पाया जाता है। बॉडी की शेप की बात करें तो सिलेंडर, वर्मी फॉर्म, वर्म के समान और फ्लैट होते हैं, चपटे से होते हैं। इसके अलावा सिलेंड्रिकल फॉर्म भी इनमें देखने को मिलती है। सिमेट्री, बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, जैसे कि प्लेटीहेलमिन्थीज में पाई जा रही थी। नेक्स्ट बात करते हैं सेगमेंटेशन की। इनकी बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, यानी इनका शरीर किसी प्रकार का खंडीभवन देखने को नहीं मिलता है। जर्म लेयर ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, क्योंकि जो ट्रिप्लोब्लास्टिक तीन ब्लास्ट स्टार्ट होना शुरू हो जाती है प्लेटीहेलमिन्थीज से। प्लेटीहेलमिन्थीज एनिमल्स भी जो हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, यानी उनमें एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म पाई जाती है। मीजोडर्म का ध्यान रखेंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक में प्लेटीहेलमिन्थीज से मीजोडर्म शुरू हो जाती है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, शारीरिक संगठन कैसा होता है? Organ grade of body organisation पाया जाता है। अंग तंत्र प्रकार का शारीरिक संगठन में देखने को मिलता है। बॉडी सीलोम, शरीर की देह गुहा की बात करें तो सीडोसिलोम पाई जाती है, यानी आभासी देह गुहा पाई जाती है। अब हम बात करते हैं शरीर की संरचना यानी बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में। Some cephalization is evident with the anterior end containing a primitive brain.
इनके आगे की तरफ यानी एंटीरियर भाग पर हमें सिफिलाइजेशन देखने को मिलता है, जिनके पास में एक प्रिमिटिव आदिम प्रकार का ब्रेन पाया जाता है। इसके अलावा सेंसरी ऑर्गन्स पाए जाते हैं, एक माउथ भी पाया जाता है। माउथ की पोजीशन अलग-अलग हो सकती है। Head not distinctly formed with well defined sense organ. Head को आप पूरी तरह से डिफाइन नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप एंटीरियर और पोस्टीरियर भाग को पहचान सकते हैं। बॉडी वॉल विथ सिंसियल और सेलुलर एपिडर्मिस, इनकी जो बॉडी वॉल होती है या जो एपिडर्मिस होती है उन सेल में सिंसियल कंडीशन पाई जाती है, यानी एक सेल में मल्टीपल न्यूक्लियस पाए जाते हैं। Externally covered with thick cuticle of scleroprotein. इस एपिडर्मिस के बाहर की तरफ एक थिक क्यूटिकल पाई जाती है जो कि स्क्लेरोप्रोटीन की बनी हुई होती है। जैसे कि आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, बाहर की तरफ क्यूटिकल है, क्यूटिकल के अंदर की तरफ मसल्स हैं और मसल्स के मसल्स तो कई प्रकार की लेयर होती है, इसमें सर्कुलर मसल्स, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स पाई जाती है। इस एपिडर्मिस के जस्ट नीचे की तरफ ये मसल्स लेयर पाई जाती है। क्यूटिकल में बियर स्पाइंस, क्यूटिकल के ऊपर स्पाइंस हो सकते हैं, स्केल्स हो सकते हैं, अदर फॉर्म ऑफ ऑर्नामेंट्स। इसके अलावा और भी कई प्रकार की चीज़ें इनमें पाई जा सकती है जो कि उनको अनुकूलित बना सके, ऐसी चीज़ें उनके ऊपर पाई जाती हैं। Several longitudinal muscles layer lie beneath to the epidermis. Epidermis के जस्ट नीचे की तरफ बहुत सारी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स पाई जाती हैं, लंबवत पेशियां पाई जाती हैं जो कि इनमें कॉन्ट्रैक्शन की वजह से इनमें मूवमेंट भी होता है। सीलिया एब्सेंट होते हैं, लेकिन except anterior cilia of rotifers, rotifers में सीलिया देखने को मिलते हैं। अब हम समझते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में, पाचन तंत्र के बारे में। डाइजेस्टिव कैनाल, जिसको हम ट्रैक्ट भी कहते हैं, कंप्लीट होती है और कंप्लीट का मतलब होता है with mouth and specialised pharynx straight non muscular intestine and posterior anus, यानी एक तरफ माउथ का पाया जाना और दूसरी तरफ एनस का पाया जाना कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल यानी डाइजेस्टिव कैनाल को बताता है। यहाँ पर जो फेरिंग्स जो पाई जाती है वो नॉन मस्कुलर फेरिंग्स पाई जाती है, लेकिन जब हम प्लेटिलमेंथीज में हमने देखा कि वहाँ पर मस्कुलर फेरिंग्स पाई जाती है। सर्कुलेटरी सिस्टम एब्सेंट होता है, परिवहन संचरण तंत्र नहीं पाया जाता है। रेस्पिरेशन यानी गैसों का जो आदान प्रदान होगा, गैस एक्सचेंज जो होगा, सिंपल डिफ्यूजन, और वो भी कैसे बॉडी सरफेस के द्वारा होता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी उत्सर्जन की बात करें या उत्सर्जन तंत्र की बात करें तो इनमें प्रोटोनेफ्रिडिया पाए जाते हैं, कुछ में तो एंड कुछ में कैनाल्स पाई जाती हैं।
Protonephridia help in osmoregulation. Protonephridia excretion के साथ साथ में ऑस्मोरेगुलेशन आयनों के नियमन में भी मदद करते हैं और कहीं कहीं पर भी क्लोइका भी देखने को मिलता है। Nervous system of cerebral ganglia और of circumenteric nerve ring with anterior and posterior nerves. यहाँ पर नर्वस सिस्टम ठीक ठाक डेवलप होता है और इसमें सेरिब्रल गैंग्लिया में देखने को मिलते हैं। यहाँ आप एक्सक्रीटरी के रूप में इनमें एच सेल या जिनको रेनेट सेल भी कहते हैं वो भी हमें देखने को मिलती है, जो कि निमेटोडा में पाई जाती है। यहाँ जो हम कैरेक्टर पढ़ रहे हैं वो जो हमने पांच फाइलम के नाम जाने उनसे रिलेटेड है। इन फाइलम के लिए एक एक अलग अलग करके मैं आपके लिए वीडियो भी बनाऊंगा। Reproductive system mostly dioecious, dioecious यानी दो के ऊपर डिपेंड होना, यानी मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं, या हम यूँ कहें कि ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, एक लिंगी होते हैं। एक शरीर के ऊपर एक ही लिंग पाया जाता है, एक ही सेक्स ऑर्गन पाए जाते हैं। Male usually smaller than females. जो मेल होता है, जो नर होता है, सामान्यतः छोटा होता है एक मादा की तुलना में। गोनाड्स एंड गोनोडक्ट्स सिंगल और डबल। गोनाड्स और उनकी जो डक्ट होती है वो एक हो सकती है या दो भी हो सकती है। एग्स विथ काइटिनियस सेल, इनके द्वारा जो एग जनरेट किए जाते हैं उनके ऊपर एक कवच पाया जाता है जो कि काइटिन का बना हुआ होता है। क्लीवेज डिटर्मिनेट और स्पाइरल प्रकार का पाया जाता है, यानी विदलन इनमें निर्धारी और सर्पिल प्रकार का पाया जाता है। डेवलपमेंट यूजुअली डायरेक्ट होता है विथ नो लार्वल स्टेज, यानी जनरली यूजुअली डायरेक्ट होता है कि उसमें कोई लार्वा नहीं पाई जाती है, लेकिन कुछ और एग्जाम्पल ऐसे मिलेंगे जिनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा और जिनकी लाइफ साइकिल भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगी और इनमें लार्वा अवस्था भी पाया जाएगा। जब भी हम बात करते हैं डेवलपमेंट की तो वहाँ पर हम दो शब्द ध्यान में रखना है हमें। एक तो डेवलपमेंट होता है डायरेक्ट, जहाँ पर लार्वा अवस्था नहीं पाई जाती है, अनुपस्थित होती है। दूसरा जो डेवलपमेंट होता है वो इनडायरेक्ट प्रकार का होता है, यानी वहाँ पर लार्वा अवस्था पाई जाती है। यहाँ पर हमें इनके अलग-अलग फाइलम में हम थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे, तब हम देखेंगे कि जो जिनमें लार्वा अवस्था पाई जा रही है तो वहाँ उनके लाइफ साइकिल में थोड़ी जटिलता आती है। अब हम इसमें लास्ट टॉपिक को कवर करते हैं, दैट इज़ द यूटेली। यूटेली के बारे में आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये एक इम्पोर्टेंट बात है। The condition of having a body made up of a constant number of cells, यानी एक शरीर जिसमें कोशिकाओं की संख्या फिक्स होती है, यानी बचपन में ही, बचपन का मतलब जब इनका छोटा सा जब जीव बना है तब, और जब उसकी आकृति बढ़ती है यानी जब वो बड़ा हो जाता है उसमें और छोटे में कोशिकाओं की संख्या फिक्स रहती है, कोशिकाओं का आकार ही बढ़ता है, यानी कोशिकाएं खुद बढ़ती है, उनमें विभाजन नहीं होता है, क्योंकि इनमें जो सेल के नंबर होते हैं वो फिक्स होते हैं, कांस्टेंट होते हैं। तो ये वर्ड आपको ध्यान में रखना है। यूटेली, यूटेली में क्या होता है? यूटेली एक प्रकार की कंडीशंस है, एक प्रकार की अवस्था है जिसमें शरीर में कोशिकाओं की संख्या स्थिर रहती है, फिक्स होती है, और ये जनरली हमें निमेटोडा में देखने को मिलता है और भी दूसरे फाइलम है उनमें भी हमें देखने को मिलता मिलेगा। तो हम उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं, अलग-अलग फाइलम के बारे में थोड़ा ब्रीफली जानेंगे, क्योंकि एक निमेटोडा ऐसा फाइलम है जो कि मेजर फाइलम है, मुख्य फाइलम है, और बाकी के जो फोर अलग-अलग जो फाइलम है वो माइनर फाइलम है, गौण फाइलम है। माइनर और मेजर फाइलम का तात्पर्य यहाँ पर उनका नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी पाई जा रही है इस आधार पर, और उनका इकोसिस्टम में यानी फूड चेन में उनका कितना योगदान है इसके आधार पर हम कहते हैं। अगर फूड चेन में योगदान कम है और स्पीसीज यानी उनकी जातियों की संख्या भी कम है तो उसको हम माइनर फाइलम की श्रेणी में रखते हैं। तो हम हम नेक्स्ट वीडियो में माइनर फाइलम लेके आएंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो ठीक लगा होगा। Thank you.